अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, TECH City चैनल में आप लोगों को वेलकम। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम vivo Y90 mediatek helio cpu के साथ ये फ़ोन है android 8 पे। इसका स्क्रीन अनलॉक करने का तरीका सीखेंगे, वो भी विदाउट डाटा लॉस, यानी हमें एफ आर पी भी फेस नहीं करना पड़ेगा और न्यू गूगल अकाउंट लगाने की ज़रूरत भी नहीं है, सारा डाटा हमारा सेफ रहेगा। तो इसकी वीडियो मैं पहले भी लगा चुका हूँ, लेकिन वो सारा काम हमने इसी मॉडल के ऊपर मीटा मॉड पे किया था। मीटा मॉड में आपको पता है सारा डाटा इरेज हो जाता है, फ़ोन फॉर्मेट हो जाता है। तो आज हम Aqua Dongle से ये ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो इस वक्त देखें, ये vivo Y90 जो है ये आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। ये इस वक्त स्क्रीन लॉक मोड पे है, यानी इस पर पैटर्न लॉक है और पैटर्न लॉक फॉरगेटेड है। अगर इस पैटर्न लॉक को हम हटाना चाहें तो हम मीटा मोड के ऊपर फ़ोन को फॉर्मेट करा सकते हैं, लेकिन इस पर जो है वो इसका डाटा सारा इरेज हो जाएगा और एफ आर बी भी बाईपास या अनलॉक करना पड़ेगा। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए हम इसका स्क्रीन लॉक जो है वो डिसेबल कर देते हैं। और ये काम कैसे होगा, इसके लिए आपके सिस्टम में mediatek के यूएसबी ड्राइवर या लाजमी इंस्टॉल होने चाहिए। तो सबसे पहले तो हम इस फ़ोन को पहले स्विच ऑफ कर लेते हैं और इसके बाद फिर देखते हैं कि Aqua Dongle से ये ऑपरेशन वन क्लिक के ऊपर कैसे अटैम्प्ट किया जाता है। ठीक है, तो Aqua Dongle इस वक्त सबसे बेस्ट जा रही है जो फ्लैश मोड के ऊपर इन तमाम mediatek ने helio cpu को सपोर्ट करी, बाकी डिवाइसेस मीटा मोड पे सपोर्ट करती हैं। फ्यूचर में आइंदा हो सकता है उनमें भी इनकी अपडेट्स आ जाएं। फिलहाल ये देखें, इस वक्त मैं Aqua Dongle को सिस्टम के साथ कनेक्ट करता हूँ। मोबाइल हमारा स्विच ऑफ होना चाहिए और इसकी एप्लीकेशन को हम रन करते हैं। ठीक है, एक्वा की जब एप्लीकेशन रन हो जाएगी, फ़ोन को आप पावर ऑफ कर लें लाजमी, क्योंकि आपको पता है कि mediatek के तमाम फ़ोन फ्लैश मोड पे या मीटा मोड पे होते हैं, इसके लिए फ़ोन को पहले ऑफ़ करना पड़ता है। तो एक्वा की देखें, ये जो एप्लीकेशन रन होके आएगी, यहाँ पे आपने किन किन टैग्स का इस्तेमाल करना है, किस तरीके से। तो सबसे पहले तो देखें आपको यहाँ से जो है mediatek टैब पे आना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ से हम एम टी के का जो टैब है इस पर क्लिक करते हैं और इसके बाद आपने नेक्स्ट जो है ये देखें जो कनेक्शन मोड्स हैं, यहाँ से फ्लैश मोड चूज़ करना है, मीटा चूज़ नहीं करना, क्योंकि मीटा पे फिर फ़ोन फॉर्मेट हो जाएगा, फॉर्मेट होने से तमाम का तमाम डाटा जो है इरेज हो जाएगा। तो इसलिए फ्लैश मोड पे, और फ्लैश मोड पे फिर देख लें कि सिर्फ Aqua Dongle ही इस वक्त नए हीलियो प्रोसेसर को सपोर्ट कर रही, बाकी डिवाइसेस में ये फीचर नहीं है। आइंदा आ गया तो इंशाल्लाह उसके ज़रिए भी आपको समझा दूंगा। तो इस वक्त देखें फ्लैश मोड हम चूज़ करते हैं और ब्रांड और मॉडल वगैरह चूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, फ्लैश मोड पे आपने रहना है। फ़ोन आपका स्विच ऑफ होना चाहिए और इसके बाद आपने नेक्स्ट जो है यहाँ से देख लें फ्लैश मॉड हमने सेलेक्ट किया, मीटा मॉड वगैरह नहीं, ब्रांड मॉडल वगैरह हम नहीं चूज़ कर रहे। और नेक्स्ट हम अनलॉक टैब पे आते हैं। अनलॉक मेन्यू पे आने के बाद ये जो है डिसेबल स्क्रीन लॉक्स नीचे आपको सेकंड लास्ट पे नज़र आएगा। इस ऑप्शन को आपने चूज़ करना है, यानी टिक लगाना है इस पर और इसके बाद do job button पे क्लिक करके फ़ोन को डाटा केबल के साथ कनेक्ट कर दें। ठीक है, तो डाटा केबल के साथ हम इसको कनेक्ट करते हैं। अगर तो फ़ोन ने आगे रिस्पांस किया तो ठीक है, और नहीं तो फिर हमें बूट कीज़ का आ, की हेल्प लेनी पड़ेगी। बूट कीज़ के ज़रिए फ़ोन को कनेक्ट करवाना पड़ेगा। तो इस वक्त देखिए मैं डायरेक्टली जो है वो डाटा केबल सिस्टम के साथ, सॉरी मोबाइल के साथ कनेक्ट करूँगा। कोई बूट कीज़ यानी वॉल्यूम अप डाउन वगैरह होल्ड नहीं करूँगा, कोई मल्टी केबल यूज़ नहीं कर रहा। तो देखते हैं कि फ़ोन हमारा स्मूथली कनेक्ट हो जाता है या नहीं होता। अगर नहीं होता तो फर्दर क्या करना पड़ेगा। तो देख लें ये फ़ोन डिटेक्ट हो चुका है और ये कुछ इसकी इन्फॉर्मेशन और सिक्योरिटी के ऑप्शन कुछ ट्रू, एक का ऑप्शन ट्रू आया है, दो फॉल्स में। इसके बाद जो है फ़ोन थोड़ा सा आगे मूव करता है, नीचे प्रोग्रेस बार चलेगी और यहाँ पे आके ये स्टक हो जाएगा। ठीक है, स्टक हो जाएगा और सिस्टम जिस तरह से वार्निंग दे रहा है उस हिसाब से लगता है कि फ़ोन डिस्कनेक्ट हो गया। हाँ जी, ये देख लें फ़ोन डिस्कनेक्ट होके वापस ऑन हो गया, यानी हमारा ये जो ऑपरेशन है ना ये अभी कंप्लीट नहीं हुआ। ठीक है, तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है क्योंकि कुछ स्टेप्स हैं जिसको अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, अटैम्प्ट करेंगे। अगर मिस हैंडलिंग हुई तो फिर शिकवा यही रहेगा आपका कि स्क्रीन अनलॉक नहीं हुआ। ठीक है, तो देखिए इस वक्त ऑपरेशन फेल हो गया। मैं इस एप्लीकेशन को स्टॉप करने की कोशिश करता हूँ। अगर स्टॉप ना हुआ तो फोर्सली हमें ये एक्वा की एप्लीकेशन को शट डाउन करना पड़ेगा। फ़ोन देख लें इस वक्त अभी तक ऑन है, कोई पैटर्न लॉक, कोई स्क्रीन लॉक ख़त्म नहीं हुआ क्योंकि हमारा ऑपरेशन ही फेल हो गया है। फ़ोन ऑन हो गया था, फ़ोन को ऑन नहीं होना चाहिए था, मज़ीद प्रोग्रेस बार आगे चलेगी। तो अब हम दोबारा अटैम्प्ट करते हैं। अब हम अगेन एक दफ़ा फिर इस फ़ोन को मैं इसका बैक कवर उतार देता हूँ ताकि काम करने में दुश्वारी ना हो। तो अब इसको हम एक दफ़ा फिर पावर ऑफ़ करते हैं और पावर ऑफ़ करके Aqua Dongle को रन करते हैं। बाकी फर्दर सेटिंग्स जो आपको जैसे समझा दी थी उसी तरीके से आप सेलेक्ट कर लें और सेलेक्ट करने के बाद फिर आपने इसको नेक्स्ट जो है बूट की के ज़रिए अब कनेक्ट करवाना है। तो इस फ़ोन की जो बूट की है वो वॉल्यूम अप एंड डाउन है। तो देख लें एम्प्टी के टैब पे आने के बाद फ्लैश मोड कनेक्शन आपका होना चाहिए सेट लाजमी, बाकी कनेक्शन को नहीं आपने छेड़ना। इसके बाद अनलॉक टैब पे आ जाएं और डिसेबल स्क्रीन लॉक्स इसको चेक लगा के do job button पे क्लिक करें। बट अब आपने फ़ोन जो कनेक्ट करना है वो याद रखिएगा वॉल्यूम अप डाउन दोनों बटन होल्ड करके डाटा केबल आपने कनेक्ट करना है। आपकी याद दहानी के लिए नीचे भी देखें स्क्रीन पे आ जाएगा, वॉल्यूम अप एंड डाउन को होल्ड करके फिर आपने डाटा केबल लगाना है। ठीक है, और जैसे ही फ़ोन कनेक्ट होगा तो after three to five seconds, तीन से पाँच सेकंड के बाद आप दोनों बटन रिलीज़ कर दें। तो अब देखें ये फ़ोन डिटेक्ट होके नीचे प्रोग्रेस बार आपको नज़र आ रही है।
और इसके बाद थोड़ा सा ये आगे मज़ीद मूव करेगा, देखते हैं मूव करता है या स्टक हो जाता है। तो आप देखें प्रोग्रेस बार जो है वो आगे मूव कर रहा है और पहले की निस्बत अब आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन वगैरह नज़र आएंगी, यानी जो है अब फ़ोन वाकई प्रॉपरली कनेक्ट हो चुका है। ठीक है, ये देख लें, ये सारी की सारी इसकी इंफॉर्मेशन चिपसेट की, एंड्रॉयड वर्जन, इसकी E M M C storage, model number, brand, each and everything इसने जो है वो शो कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे देखें इसने बता दिया कि आपका ये जो सिक्योरिटी रीसेटिंग है वो डन हो गई है और फ़ोन हमारा इस वक्त रीबूट हो गया, बैटरी चार्जिंग आपको शो करेगा। तो अब ये देखें ये इंस्ट्रक्शंस हैं, इसको गौर से पढ़ लीजिएगा, इसके मुताबिक आपने चलना है, यानी फ़ोन अभी आपने ऑन नहीं कराना। ठीक है, आपने रिकवरी मोड पे जाना है। तो यहाँ पे देखें पहला स्टेप जो लिखा है वो कहा जा रहा है कि डिसकनेक्ट द मोबाइल, यानी मोबाइल को आप डिसकनेक्ट कर दें, डाटा केबल उतार दें। तो डाटा केबल मैंने उतार दिया है और सेकंड स्टेप जो है वो कह रहा है कि go to recovery mode. Recovery mode पे जाने का तरीका क्या है कि वॉल्यूम अप और पावर बटन को आप लॉन्ग प्रेस रखेंगे। तो वॉल्यूम अप और पावर बटन को जब हम लॉन्ग प्रेस रखते हैं तो लॉन्ग प्रेस रखने के बाद रिकवरी स्क्रीन आ जाएगा, यानी फास्ट बूट मोड इसका आएगा। और ये देखें ये फास्ट बूट मोड आपको नज़र आ रहा है। यहाँ से जो नीचे रिकवरी मोड है वहाँ पर आपने जाना है। तीसरे स्टेप पे लिखा हुआ है select volume down key and choose recovery mode. तो अब हम मोबाइल में यहाँ से वॉल्यूम डाउन की प्रेस करके रिकवरी मोड चूज़ करते हैं और उसके बाद कहा जा रहा है कि पावर बटन प्रेस करें। फिर इसके बाद हम पावर बटन प्रेस करेंगे। ठीक है, रिकवरी मोड पे आने के बाद पावर बटन प्रेस करते हैं तो फ़ोन हमारा रीस्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, रीस्टार्ट होने के बाद वीवो का लोगो आएगा। अब यहाँ पर आपने थोड़ी देर वेट करना है। सेटिंग रीसेटिंग की एक प्रोग्रेस बार मोबाइल की स्क्रीन पे आप देखेंगे वाइट कलर की ये एक बार चल रही है। इसने आपकी तमाम सिक्योरिटी सेटिंग को रीसेट कर दिया है, बट आपका डाटा इरेज नहीं किया इसने। अब फ़ोन ने ऑन होने में थोड़ा सा टाइम लगाना है, तो आपने वेट करना है और जब फ़ोन ऑन होगा तो हम स्वाइप करके देखेंगे कि इसका स्क्रीन लॉक डिसेबल यानी जो भी pin/pattern/password आपने लगाया है वो ख़त्म हो गया है या नहीं। तो इस वक्त देखें रीसेट सेटिंग होने के बाद जो है वो मोबाइल हमारा स्टार्ट हो रहा है और स्टार्ट होने में अब थोड़ा सा टाइम लगेगा, वेट करना है आपने। तो जैसे ये स्टार्ट हो जाता है तो आगे हम देखते हैं कि हम अपने प्रोसेस में कामयाब हुए हैं या नहीं। तो ये देख लें, अब मैं स्वाइप करता हूँ तो ये ब्लैक स्क्रीन हो गई है इसकी और इसके बाद ये लोडिंग का ऑप्शन आ गया और नेक्स्ट देखें आगे तो इसने आपसे किसी किस्म का पैटर्न pin/password नहीं मांगा। ये देख लें फ़ोन जो है होम स्क्रीन पे आ गया, स्क्रीन लॉक खुल गया है। अब हम चेक कर लेते हैं हमारा डाटा एग्जिस्ट करता है कि नहीं। तो इसमें क्या ख़ास कोई डाटा तो मैंने नहीं रखा था, आपको सिर्फ दिखाना था प्रैक्टिकली। तो हम अकाउंट चेक कर लेते हैं। तो ये देख लें गूगल अकाउंट इस पर जो था वो ऑलरेडी लगा हुआ है और हम प्ले स्टोर भी चला के देख लेते हैं। आपको पता है कि प्ले स्टोर बगैर गूगल अकाउंट के नहीं चलता। अगर प्ले स्टोर आपका चल जाता है तो इसका मतलब आपका सारा डाटा मौजूद है। बट आपने अगर फ़ोन में कॉन्टैक्ट नंबर, मैसेजेस, वीडियोज़ वगैरह रखी हैं या व्हाट्सएप वगैरह किया, तो आपकी सारी की सारी सेटिंग एज इट इज़ रहेगी, कोई डाटा नहीं उड़ेगा। तो इस तरीके से आप vivo Y90 या वीवो के mediatek के जितने भी फ़ोन android 8 के साथ हैं उनका स्क्रीन अनलॉक वन क्लिक पे विदाउट डाटा लॉस कर सकते हैं। लेकिन इस काम को करने के लिए फ़िलहाल Aqua Dongle आपका साथ देगी, बाकी डोंगल डिवाइस में फ़िलहाल तो ये ऑप्शन नहीं है। अगर आए अपडेट हुए तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगा। तो स्टूडेंट इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर इंशाअल्लाह ताला हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।